यूर्ट सुब गईज कैसे आप सुभी लोग वेलकम बैक टू न्यू गेम प्ले सीरीज तो कैसे हम खेलने जा रहे हैं वन ओफ दी मौस्ट पॉपुलर गेम जिसका नाम है माइनक्राफ्ट अब आप मेंसे बहुत सा लोग के कमेंट होगे हैं यह कैसी से गेम हैं डबबबब वाला है तो वीडियो जो है पूरी एंड तक पहले देखना फिर मुझे ना कमेंट में सजस्ट जरू करना कि मुझे इस पर सीरिस कॉंटीन्यू करनी चाहिए या फिर नहीं तो एक टाइप सेने सर्वाइवल गेम है यहां पर हमें क्राफ्टिंग करनी है घर बनानाना है ए कर दर मत जाना तो वर्ल्ड का नाम यह काफी टाइम से मैंने सोच के रखाता था अपने वर्ल्ड का नाम ही वर्ल्ड है चलो कोई दिक्कत की बात नहीं तो वड़वड़ अपनी गेम को मैंने आवर से स्टार्ट कर दिया है और इस गेम में रेंडमली कहीं पर भी स्पॉन और मेरे आगे एक नीचे गुफा जा रही है ओ भाई साम मैंने सुना है ना माइनक्राफ में गुफा के अंदर काफी सई समान मिलता है तो गाइस हम भी हमें इस गेम के अंदर रात होने से पहले-पहले अपना घर बनाना है जिस घर के अंदर एक क्राफ्टिंग टेबल होना जिससे हम अपना समान वान क्राफ्ट कर सके मैं जितने भी हतियार वैपन वगरा होते हैं ओ भाई ये कौन गुमरा आगे मकडी सा और ये कहीं पर समान लेकर जा रहे हैं शायद वर्कर टाइप है और फिर यहां की कुछ मोंस्टर जैसी शकल है तो भाई ये बंदों मेरको गड़बर लगें तो मैं इंसे मजे नहीं लेने वाला तो फटा फट से थोड़ी बोध वूट इगरती करते हैं और हमें रात में Christmas आते हैं बूत आते हैं और भी थोड़े आजीव, मजीव से पीड़े, वीड़े आते हैं जो कि हमें मार देंगे तो उनसे बचने के लिए यानि कि रात होने से पहले-पहले हमें याँ पर अपना एक घर बनाना पड़ेगा जिसके अंदर हम छुपके रात को बिता सकें तो फटा-फट से भी मैंने याँ पर ना वुड इकटी कर देता हूँ और इसको देखो भाई सब क्या ऐसे ऐसे कौनसी वुड कटते है भाई मेरेको तो पहले तुम ये एक्स्प्लेइन करो पर चलेंगें और ये को ना औरे ओ भाई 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 ये तो शीप है मेरे जब बोला तो मिरेको समझाया मार ऐसे कि तो यहां पर शाय सो के तो गवेश का भी मीट मिल गया है तो चलो को यह दिकनी है इसे हम खा सकते हैं जब हमें फूड की कमी बढ़ेगी तो जार इतना फाल्दू टाइम वेस्ट करना नहीं और यहाँ पर oh भाई जेर वेर भी है कैस गेब में मिलकोऊ किसी तो अजीब से ऐनीमल का साउंड आया है भाई यह पिक सजीब आजीब से वाज को निकाल दिल रहा तेरी है सिक एजीब अजीब से वाज शेर जैसे वाज निक यहां पर यह जो और थिखता है कि काम आता है फिर कोना पर किसी वी काम करतों है ताकू । बनाओ कि उपर जा के बनाओ ऊपर चल के मनाएंगा बेस्मेंट में तो कोई भी एंटर हो सकता हुर यह जो गुफा यार बोट जदा ओ भाई ये कोन आ रहा है अब कहा शारी है भाई साब यह तो मुखडी जी कैसे आजीज साउंड आ रहा है भाई भागो भागो मारियो मत मा कोई मारो मुझे मैं कहा गुझ गया यह बड़ी उपकृफा है और उपर जाने के लिए मुझे ना तोड़ना पाड़ेगा तो भी फटा है में अमें क्राफिंग टेबल बनाना है और उस टूल होते हैं पथर काटने के लिए पेड़ काटने के लिए जितने भी अश्य पहले है अपनी में inventory खोल कर देखता हूं तो मेरे पास woods तो हो गई है थोड़ी बहुत तो इन woods को मैं यहां पर place करता हूं और इससे मैं क्या मिलने वाल है मेरे को कुछ नहीं बता और यहां पर तो यहां पर थोड़ी सी वुड मिल गया और कोई चल कर आ रहे हैं ऐसा लग रहा है कोई मेरे आसपास है तो यहां पर एक crafting table मैंने बना लिया अब इस crafting table को मैं यहां पर रखता हूं एक सेगिन अपनी inventory में डाला और इसको मैं यहां पर प्लेस करता हूं ठीक है अब यहां पर इस crafting table से हमें वैप ओके तो यह स्टिक्स बन गी है स्टिक्स मैंने बना लिए एट स्टिक्स अपने पास टोटल बन चुके और थोड़ी सी ना वुड हमें और कटी करनी पड़ेगी तो इसको कलेक्ट करने के लिए मुझे से वापिस तोड़ना पड़ेगा इसे वापिस तोड़ते हैं फटा फटा फट से जितनी वूड हो सकते हैं सारी सारी कटी करते हैं और दुबार से अपने सस्ते मरीजो वाले हांद इसने मारना शुरू कर दिये हैं और देखते हैं वाई कितनी वूड हमें यहां से मिलते हैं और उससे हम बनाएंगे स्टोने फिर जितने भी बंदे हम से चोड़े होने आ रहे है ना मकडी वकडी जितने भी है सब को मारूं और मैं सोच रहो ना विलेजर्स के पास जाता हूं जो उनका घर होता है ना वहां सा थोड़ा बहुत समान चुरा के लेंगा मतलब चोड़ी करना अच्छी बात तो नहीं है सबसे पहलेमेरे को थोड़ी सब्सकिए पास यह बड़ा ओर 뉴스 क जायी को टो अब मेरेको क्या करना है आख सबसे पहले पनी इसलिक्स को यह पर लगाना है और उसके बाद यह जो स्बसके आगाने इस से मिल जाएगा व्लभा अब वुडन एक्स से हम पेड़ काटने में सानी होगी और और स्टिक्स का यूज करकर हम बनाने वाले हैं पिकक्स तो पिकक्स बना लेते हैं एक बारी पिकक्स की जो शेप होते हैं कुछ इस टाइप की होती है तो यह अपना बन गया है पिकक्स तो यहां पर तलवार बनाने का क्या होता है तो अभी मैंने फटावट से सौड भी बना लिए ताकि कोई भी अगर जोंबी और मेरे से लड़ने आये जैसे अभी मकडी लड़ने आगी थी तो इसको मारने में काफे दा काम आती है सबसे पहले एक डुणने जहां पर बच्चा है अर गोड़े के बच्चर ऑगर वायों आ ग़ए गनते से अभी फटावट भी बड़े मांधे म n जहरा है फटा फट वहाँ पर चलते हो इसके उपर ना शायद कुछ वाइट वाइट साय मतलब की उसके उपर मेरे हिसाब से बरफ गिरी हुई है ऐसा होता है कि मुझे पता नहीं है चलकर देखते हैं क्या पता बरफ गिरी और बादल भी काफी है था नीचे है इस गेम में और सन सब्सक्राइब कर देखते हैं वहाँ पर चलकर अपना हम घर बनाएंगे इस टाइम सूरज एकदम नीचे जा चुक है और चांद वहां से निकलना शुरू हो गया है अब फटा फट से मेरे को आज की राद बिताने के लिए अपना एक छोटा सा घर बनाना पड़ेगा फिर फट चल तो जावाई बार नेकलने का जल्दी चल्दी चल्दी तो मेरेे को और वहाई ज्गारी हूं और यहाँ पर यह जगा बहुत पीस्ति घ्र फटा से खिड़की छोड़ दे, ताकि यहां से मैं देखते रहूं कि कब दिन होगा, कब रात होगी, तो मेरे को इन्य टोर्च बनाने है, तो एग चार टोर्च बनगी भाई, बहुत था, चार टोर्च मैंने याँ पर बना दिये, तो भी मैं सोचनों नहीं यह जो है इसे भी ब्लोक कर दूँ बाकी तो मैं बस आज की राद यहां पर बितानी है कल यहां से बाहर निकलेंगे काफी छोटा गर है हमारा दोस्तों कोई दिक्कत की बाद नहीं धीरे धीरे हम भी एक बड़ा गर बनाएंगे अब मैं सोचनों यहां पर मैंनिंग कर लेता हूं नीचे चलते हैं खोदते हैं देखते हैं कितना नीचे यहां पर जा सकते हो भाई साब मतलब कि अपने बास काफी सारा स्टों इकठा हो जाएगा अब इससे क्या होगा कि कला जब हम घर बनाने निकलेंगे तो मैं माइनिंग करने ही पड़ेगी सीध सकते हैं तब तक हम इसके अंदर माइनिंग कर सकते हैं जब तक नीचे लावा ना आ जाया मतलब के बाद क्या सीन हो जाता है ना कि लावा तो हमको जला देगा इसलिए मुझे नहीं जा सकते और यहां पर लिटरली बता रहा हूं बहुत ज्यादा भी तो मैं नीचे जाने लग रहा हूं मतलब कि स्टोन की कमी नहीं है बहुत सारा स्टोन अपने पास हो जाएगा बहुत ही टकड़ा एकदम अलिशान घर बनाऊंगा वाई सारे देखते रहे होगे तो यहां पर आप लोग देख पार हो कि मैं माइनिंग करते करते कि इतना नीचे आगे अंडर बना लेता हूं है मतलब इस टोनन और करते करने के स्वार करिकस भी बना लिए यहां पर इस तरीके से बने गएते तीनों चीज़े मेरे पास वुड़ की भीmist ओ भार इस से तो बहुत तेस तूट जा रहे है सारी चीजे अर्ठ तोड़ते हैं और यहां पर सारी collect करके यहां से निकलता हूँ और एक torch मेरी नीचे चलिगी शेट यार कोई दिक्कत की बात नहीं है अभी फटावट यार यहां से निकलते हैं मेरे साफसे दिन हाँ भाई दिन हो गया जल्दी से चलते हैं माइनिंग करने और अब मैं अपना तकड़ा घर बनाने वाला हूँ मतलब कि एकदम आली शान घर बनेगा तो कैस अभी मेरे को सामने की तरफ में एक जगा तो दिख रही है जहां पर मुझे अपना घर बना लेना चाहिए मतलब कि काफी बड़ी ऐसी जगा तो नहीं है लेकिन काफी अगर हम यहां पर घर बन इधर से बना वण वाना तो बहुत सही लग है अथर से अचे इंडर लग रहाmist है इधर से भशर अब दो वैसे थोड़ा वो तो बन जाएगा इतना तो बनी जाएगा कि हाँ रात में मैं यहां पर बस सकते लेकिन पुरा प्रोपर नहीं बनेगा तो यह वही हमें तोड़ना पड़ेगा चलो भाई यह तो होगे अपने टो फ्लोर की जितनी भी सीड़ी आनी थी वह होगी है और यहा मैंनी आ रहे होगी तो यहां पर काम करता हूं अभी कुछ थोड़ा सा समझ आए होगा चलो तो अगली रात भी होने वाली है यहां पर आप मेरा घर देख पार हो फिलाल मैंने अपना घर जोने कंप्लीट कर लिया है अब बस इसके अंदिना डोर लगाने बैड लगाने है इसाब चोटा-पोटा काम बचे रहा है यहां पर मैं शिप को मार दूं क्योंकि अगर मैंको भूक लगी दिने तो खाना-काने को भी कुछ न कुछ चाहिए और यहां पर मैंको लग रहा है अगली रात हो चुकि और जॉम्पी भी आने वाले हैं तो यह सबसे पहले हमारे घर की एंट्री तो यहां पर मैंने कुछ काम जो है थोड़ा वह डर्ट से कर रहा था और फटावट आप सीड़ी देखो वाइसा मतलब इतनी लंबी सीड़ी बनाई जैसे महलों में होती है थोड़ी उस टाइप कि है तो मैं घोड़ों की तरह उपर चट के जाना पड़ रहा मढ़े है था कि मैं सब पें नजर रख सक entrepreneur को यहां से लेकिन अभी मेरे को लग रहा हुए कि मैं काफी उची जगा घर बना रहा हूं लेकिन इस से भी उची उची जगाह यहां पर अभी बनीव यह है तो एक काम करते हैं आप और ने हं तो के ऐसा रहता रहा अब है यहां परसे से बंद करना पड़ेगा तो जल्दी से जितने स्टोन हो सकते सबको तोड़ता हूं तो यहां पर भी मैंने एक यह बनाया था ताकि मैं धंग से क्राफ्टिंग कर सको उपर चड़के तो इस तरीके से भी मैं बनाने वाला हूं कुछ इस टाइप का मैं घर बना रहा हू तो मेरे सबसे अब उपर से नहीं आ पाएंगा उपर से मैंने थोड़ा खुला चोड़ दिया क्योंकि मैंने लाइट का कोई जुबान नहीं कर रहा है वैसे मैं बास कोल पड़ा है तो मैं टोर्चिस बना कर लगा सकता हूं ओ भाई सब खतम भी हो गए तो चलो काई जबी स सुबा हो चुकिए और यहां पर ना बारिश भी होने लगी है और वहां पर उनके बास जितने भी बैड़ा और यह देखो भाई अपने घर से सीड़ें उतरने में कितना जादा मजा आ रहा है मतलब बहुत ही सई घर वन गया यह तो ओके तो आप उपर से देख पा रहे हो अभी न मेरे को ऊपर से पुरी आज लगी से बाकी तो आफी कुछ का म कर दिया है कि जितना भी डर्ट का काम है इसे मेरे को रटाना मतलब होड़ाना है और यहां पर ना मेरे को समध्नी आरहारा में अपनी हेल्थ कैसे बढ़ा हूंगा तो अकर आपको पता है तो कमेंट मे जरूर बताना तो यहां पर मेरे को इससे थोड़ा बहुत मीट मिलगा जिससे मैं खा कर अपनी हेल्थ कमस का मेंटेन लग रहा हूं कम नी हो रही काफी कम होगी ती रात में मतलब क्या सीन हुआ था कि मिरे पर HP तो थी लेकिन यार मतलब HP जाने लगी थी कुछ खाने वाने को थानी कच्छा खाने से नहीं अधर डायरेक्ट बंदे को मारा और सीधा खा लिए तो ज्यादा हेल्थ नहीं बढ़ती अगर वहीं पर मैं उसे फनास में पका के खाऊंगा तो बहुत ज्यादा हेल्थ बढ़ती है और यहां पर यह वही काऊ है जिसमें से मैं आग चोरी करन नहीं होंगे और भाई मिरको जूंबी का साउंड आ रहा है एक सिकनी गेट खोलते हैं तो गेट मैंने खोलते हैं बैट का जुगाड हो गया यहां पर एक चेस्ट पढ़िए चेस्ट के अंदर भाई सब काफी कुछ खाने का समान है बहुत सारे पोटाटो रखे हैं सारे के फिडिले डाइरेक्ट तो यहां पर अभी सबसे जितने ही पोटाटो मैंने उठाके रखता हूं और सारे के सारे अभी अभी लगे आख खा लूंगा भाई सब तो उठाए है लेकिन एक चीज़ उठाना भूल गया तो जमीन पर मेरे साबसे उनके घर में थाई नहीं और अ मैं तो यहांपर जाए लेकिन घर की जो षीडिया वह बहुत जादा जाए मने रहाए haraj उनकार नहीं पर आ इकर कि आ यूश करेंगे बाद में कर लेंगे दो का चलन सेट इस विडिए तो इसे वाली वीडियो मं बाध Columbus लगे ने थे हैं लेकी दोट को जन्हें कर दे Natalie को खेल में जгए लगी करना लाइक करना है चैनल पधी नहीं दॉलिए करना है चैनल को सब्सक्राइब बदना मत भूलना और है यार मुझे कमेंट में जरू बताना कि क्या मुझे माइनक्राफ सीरीस कॉंटियूनी करनी चाहे या फिर नहीं तो यार आज किस वीडियो में इतना ही मिलते एकली वीडियो में गुड़ बाई झाल